ये एक ग्राफ है, टाइम डिस्प्लेसमेंट ग्राफ, दो बॉडीज का है, ए और बी। क्या है लफड़ा, पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। लिखा position time graph for two children A and B returning from their school O to their homes P and Q. यानी ये होम जो है ए का है पी, ये दूरी है, ठीक है, और ये क्यू का है, ये दूरी है, दूरी ली गई है ना। अब आप कहेंगे दूरी यहाँ तो होम यहाँ पर है, दूरी तो ऐसे नापी जाएगी ना, डिस्टेंस कितनी किलोमीटर है उसका घर। तो कह रहे हैं स्कूल पी और क्यू घर पे पहुँचना है इन दोनों को, ये फिगर में शो किया गया है। Choose the correct entries in the bracket below. कुछ बातें दी गई हैं, ज़रा उनको देख लिया जाए। पहला दिया गया है कि ए, जो ए ऑब्लिक बी है वो लिखा A in comparison to B, तो केवल जो ए अपान बी हो ए के बारे में बात कर रहे हैं। A lives closer to the school than B. पहला पार्ट आपसे कह रहे हैं कि A lives closer than B, than B. जो ए अपान बी लिखा है वो A in comparison to B है और B in comparison to A. आप ए लिखिए, A lives closer than B, A जो है बी से नज़दीक है। कैसे समझेंगे आप? अरे भाई ए जो है चलना शुरू किया, यहाँ पहुँच गया अपने घर, कितनी दूरी तय किया उसने, इतनी दूरी तय किया। और बी चलना शुरू किया, ये यहाँ पहुँचा, कितनी दूरी तय किया, इतनी दूरी तय किया, उसका घर यहाँ है, इसका घर यहाँ है, तो कौन नज़दीक रहता है? ए नज़दीक रहता है ना, यानी कि O P is less than O A है कि नहीं है? O P is less than O A है। और ओ पी किसका घर है? ओ से पी दूरी किसके घर की है? ए की। और ओ बी पी क्यू की, जिसका मतलब जो ए है वो बी की कंपेरिजन में नज़दीक रहता है। यस और नो? तो ये स्टेटमेंट आपका करेक्ट है। ये क्या करें, correct statement, correct entries in the bracket below, यानी ये बात सही कही गई है, ठीक। तो पहला पार्ट ये हो गया जा करके। सेकेंड पार्ट आपसे क्या कह रहा है? सेकेंड पार्ट है A starts from school earlier than B. A starts from school, starts from school, school earlier than B. जरा इस ग्राफ को देखिए, ए कितने समय शुरू किया, ये समय है जीरो सेकंड पे, स्कूल छुट्टी भी स्टार्ट हो गया, और ये एक सेकेंड, दो सेकेंड, तीन सेकेंड, चार सेकेंड, तीन चार सेकेंड बाद स्टार्ट हुआ, चाट वाट खा रहा था। तो पहले कौन स्टार्ट किया? ये जीरो सेकेंड पे स्टार्ट हो गया और बी थोड़ी देर बाद स्टार्ट हुआ है। तो आपसे यही कह रहे हैं कि A starts from the school earlier than B, तो सही कह रहा है कि गलत कह रहा है? सही कह रहा है। तो यस, डायग्राम से क्लियर है कि ए जो है बी से पहले स्टार्ट करता है।
क्योंकि मतलब यहाँ जो ये स्टार्ट करता है ए के लिए, फॉर ए, फॉर ए देखिए, ए के लिए जब डिस्प्लेसमेंट जीरो था तो टाइम भी जीरो था, यहाँ से स्टार्ट हुआ। और बी के लिए देखिए डिस्प्लेसमेंट जीरो है तब टाइम कुछ है, टी सेकेंड, कुछ, कुछ भी है, जो भी है, एक दो सेकंड जो भी है, वो चलना शुरू किया है तो दो चार सेकंड बाद स्टार्ट किया है, ठीक है, यानी कि बेल बज गई, अभी भाई साहब रुके हुए हैं, रुके हुए हैं, रुके हुए हैं, अब ये स्टार्ट करेंगे चलना, तो इसका पार्ट भी आपका सही हो गया। थोड़ा एक्सप्लेन करना पड़ेगा डायग्राम के बारे में, ठीक है। अब अगला कह रहा है कि A walks faster than B, A walks faster than B, faster than B, कैसे आप समझेंगे? ये कह रहे हैं कि ए जो है बी की कंपैरिजन में ज़्यादा तेज चल रहा है। बताइए, देख के बताइए ना, कैसे मालूम होगा? देखो दो तरीके से इसको आप समझ सकते हैं, नहीं दो तरीके से आप समझ सकते हैं, नहीं वो स्टार्ट होने से फास्ट स्लो से कोई मतलब थोड़ी हुआ। देखिए दो तरीके समझ सकते हैं। पहला तो तरीका हम ये बता रहे हैं कि हम वेलोसिटी ऑफ ए निकालते हैं। देखो वेलोसिटी ऑफ ए के लिए ये आपका डिस्टेंस कितनी है ओपी, और टाइम कितना है, ये इतना टाइम है जो भी है, मान लेते ओ एल है, टाइम है ओ एल, ठीक है। इससे निकलेगा नहीं एक्चुअली में, क्यों नहीं निकलेगा उसका रीज़न मैं बता देता हूँ। और जब वेलोसिटी आप बी निकालेंगे तो डिस्ट नहीं निकल आएगा। डिस्टेंस कितनी है ओ क्यू, और टाइम कितना है, ये दूरी है ना यहाँ से यहाँ तक, अगर इसका नाम, अ, एल एम एन मान लें तो टाइम एम एन हो जाएगा। तो अब बताइए वेलोसिटी किसकी ज़्यादा होगी? भाई देखो इसका डिनोमिनेटर बड़ा और इसका छोटा, भले यही तो देख लीजिए आप, और इसका न्यूमरेटर छोटा इसका बड़ा, तो इसका न्यूमरेटर बड़ा भी है और डिनोमिनेटर छोटा भी है, तो यानी वैल्यू किसकी कौन बड़ी होगी, बी की वेलोसिटी ज़्यादा होगी। तो एक तो हमने मैथमेटिकली ग्राफ की हेल्प से बता दिया कि बी की वेलोसिटी वेलोसिटी ऑफ ए से ज़्यादा होगी, यानी ये चीज़ गलत लिखी हुई है, ठीक है। ए, ए वॉक्स फास्टर नहीं है, बी वॉक्स फास्टर हो जाएगा। दूसरा तरीका बताइए, टाइम डिस्प्लेसमेंट ग्राफ में वेलोसिटी निकालने का तरीका क्या था कि अगर आप टाइम डिस्प्लेसमेंट ग्राफ आपको दिया है और आपको वेलोसिटी निकालनी है तो क्या तरीका था, कैसे वेलोसिटी निकालते थे? देखो ग्राफ क्लियर होना चाहिए, स्लोप निकालते थे, याद करिए आप। तो अगर मैं इस, इस ए के एंगल को मान लूँ थीटा ए, थीटा वन, और बी के एंगल को मान लूँ थीटा टू, अब प्रैक्टिकली देख करके बताइए कि किसका थीटा ज़्यादा है,
थीटा सबसे आता है थीटा टू का।
टू है, क्योंकि उसको कम समय में ज़्यादा दूरी तय करनी है, ज़्यादा स्ट्रेट जा रहा है डायग्राम के हिसाब से। तो आपको सेकंड तरीका ये है कि भाई थीटा टू थीटा वन से बड़ा है, तो अगर टेन लगा देंगे तो टेन की वैल्यू बड़ी हो जाएगी। एंगल बढ़ने पर टेन बढ़ता है घटता है? पक्का ना, कौन घटता है?
तो पता है नहीं
देखिए आपको याद करने का तरीका हम बता दें। कॉस जीरो की वैल्यू,
कॉस नाइन नहीं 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 सर।
कॉस जीरो वैल्यू नाइन्टी, कॉस जीरो की वैल्यू वन, कॉस नाइन्टी की वैल्यू जीरो। क्या हुआ इसमें? थीटा जीरो से नाइन्टी गया, वैल्यू वन से जीरो गई, बढ़ी की घटी? यानी कि कॉस में एंगल के बढ़ने पर वैल्यू घट रही है। याद करने का तरीका समझिएगा, कॉस की स्टार्टिंग सी से होती है, सी ओ एस। जितने भी ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो सी से स्टार्ट होते हैं, कॉस, कॉट, कॉसेक, इनमें सेम रूल लगता है। एंगल बढ़ता है तो वैल्यू घटती है, याद हो गया। और जो बच्चे उनमें एंगल बढ़ेगा तो वैल्यू, अरे ये तो मैं बोल रहा हूँ, बढ़ेगी।
बढ़ेगा।
यानी कि टेन थीटा टू की वैल्यू टेन थीटा वन से बड़ी होगी, और टेन थीटा टू किसकी वेलोसिटी है? Velocity of B is greater than velocity of A. तो आपका स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि उन्होंने ये कह रहे हैं वेलोसिटी ऑफ ए इज, या ए वॉक्स फास्टर, जी नहीं, बी वॉक्स फास्टर, बी है फास्टर देन ए। समझ में आई बात नहीं आई? हमने दो तरीके से बता दिया, आपके ग्राफ में डिस्टेंस पॉइंट टाइम से भी बता दिया और स्लोप से भी बता दिया। नहीं, आंसर उसमें ना लिखिएगा, ठीक है। ये जो ए अपान बी लिखा है ना, ए कंपेरिजन है,
सर इसमें करा है कंपैरिजन नहीं सर, मतलब ब्रैकेट में दिए हुए हैं इनको, मतलब ए स्लैश बी है तो ए जैसे अगर आंसर ए होगा इसमें मतलब कंपैरिजन करा है इन्होंने, ए स्लैश बी इधर शुरुआत में दिया, ए स्लैश बी एंड में दिया हुआ।
हाँ हम्म, वो ए स्लैश बी नहीं लिखा, बी अपान ए लिखा है। ए कंपेरिजन वो, वो बॉडी के बारे में बात कर रहे हैं, वो आपका A B C D option नहीं है, ठीक है। और केवल आप यस नो नहीं लिखेंगे, आपको रीजन देना पड़ेगा यहाँ पर। हाँ उसमें क्या है, पीछे देख लेंगे आंसर, क्या दिक्कत है। नहीं नहीं, उसमें कंफ्यूजन नहीं करिए, वो बता दिया, वो बॉडी ए है, दूसरी वाली में बॉडी बी है। अच्छा, अब जाते हैं डी पार्ट में आते हैं। समझ में आ गया सी पार्ट। अब डी पार्ट क्या करा, जरा ध्यान से पढ़िए। कह रहा है कि A and B reach home at the same time और डिफरेंट टाइम। डी ए कह रहा है कि A and B reach home same time और डिफरेंट टाइम। डायग्राम से क्या दिख रहा है? Different time. तो पहली बात दो तरीके से, एक तो डिफरेंट टाइम इंटरवल में भी उसको टाइम भी अलग अलग लगेगा और अलग अलग टाइम पे पहुंचेंगे भी वो, नहीं समझे? मतलब अगर जीरो सेकंड पहुंचे वो यहाँ पहुंचेंगे, वो, वो यहाँ पहुंच जाते हैं। तो ये, ये देर से चले भी और जल्दी पहुंच भी गए, तो डिफरेंट टाइम इंटरवल भी लगा। अगर इनको दस सेकंड लगा तो इनको तीन सेकंड लगा और अलग अलग टाइम पे पहुंचे। बारह बजे छुट्टी हुई है, बारह दस पहुंचे, ये बारह पाँच पे पहुंच गए, और ये चले थे बारह तीन पे, चले देर में थे लेकिन जल्दी पहुंच गए। तो यानी टाइम डिफरेंट लगेगा। कौन पहले पहुंचेगा?
अच्छा कह रहे हैं कि ए ओवरटेक्स बी, ए और बी ओवरटेक करते हैं। अरे साफ साफ दिख रहा है यहाँ पर दोनों मिलते हैं जाकर के, ठीक है, तेन एक बार ओवरटेक करते हैं, समझ आई बात। तो कैसा लगा ये? बढ़िया है। देखिए इसमें जो आंसर दिया गया है बुक में, या तो आंसर के हिसाब से डायग्राम गलत है या डायग्राम के हिसाब से आंसर गलत है, ठीक है, दो में से एक चीज़ गलत है। क्यों? आंसर ये कहा, क्वेश्चन में कहा गया कि भाई ए और बी ये दो जा रहे हैं, तो बताइए ये दोनों एक साथ पहुंचेंगे या बाद अलग-अलग पहुंचेंगे। तो जो ग्राफ बुक में बना हुआ है, तो अगर ए का आप टाइम यहाँ से मिलाते हो और बी का टाइम यहाँ से मिलाते हो, तो भैया दोनों के टाइम अलग-अलग है ना, तो यानी कि दोनों अलग-अलग पहुंचेंगे, ठीक है, अलग-अलग टाइम पे पहुंचेंगे। लेकिन जो आंसर दिया है बुक में, उन्होंने कहा सेम टाइम पे पहुंचेंगे। तो सेम टाइम पे पहुंचने के लिए ज़रूरी ये है कि इसका जो टिप होना चाहिए ना, वो इसके बराबर होना चाहिए। तो कुछ बुक्स ने, हमने एक आध बुक देखी कि भाई देखिए आंसर का डिफरेंट है, तो उन्होंने क्या किया है, उन्होंने चूंकि NCERT के आंसर को मैच करना था, तो उन्होंने ए को ऐसे बनाया है ना, ए का ये टाइम था, और बी को ऐसा बनाया कि बी का टाइम भी इतना ही रहे। ये कर दिया कि ए का टाइम और बी के टाइम ये इसकी टिप मिल जाए, जबकि टिप मिली नहीं है। तो according to the diagram of book answer is wrong, both the body will reach at the different time. ये पहले पहुंचेगा बी और ए बाद पहुंचेगा, ठीक है। दूसरी बात, एक बात समझ लीजिएगा, ये जो आपने ग्राफ बनाया ना, बॉडी ऐसे नहीं चली है, ध्यान रखिएगा, ये टी और एक्स के बीच में ग्राफ है, उसका घर यहाँ पर है, ये ए का घर यहाँ पर है और बी का घर यहाँ पर है। मतलब हो ये रहा है कि जैसे एक सेकेंड में चला, एक सेकेंड में जब यहाँ पहुंचे और यहाँ पहुंचे तो ये व्यक्ति यहाँ पहुंच गया है ना, दो सेकेंड में ये यहाँ चला, ये टाइम हो गया और ये डिस्प्लेसमेंट हो गया। तो चल वो इधर रहा है, इस लाइन पे चल नहीं रहा, ध्यान रखिए, ये एक्स टी ग्राफ है। तो according to the diagram of book answer should be that both the person will reach at the different time. और एक बिकॉज आंसर इज गिवन है कि वो सेम टाइम पे होगा, तो सेम टाइम तभी होगा जब ये चीज़ हो, ठीक है। तो हमारे हिसाब से आंसर यही है। अब आगे आपकी मर्जी। ओके।